नमस्कार दोस्तों, तो आप सबकी डिमांड पर लेकर आ गया हूं मारुति सुजुकी ईको 2024 मॉडल का रिव्यू दोस्तों। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इस गाड़ी का प्राइस, माइलेज, इंजन कैपेसिटी और कितनी पावर है इको के अंदर में, सारी चीज़ें आपको बताने वाला हूं। सीएनजी वाला मॉडल आपको कितने का पड़ेगा और पेट्रोल वाला मॉडल आपको कितने का पड़ेगा, फाइव सीटर बेस्ट है या सेवन सीटर बेस्ट है, कौन सी गाड़ी आपको लेनी चाहिए, सारी चीज़ें बताऊंगा। ईएमआई कितने का पड़ेगा और आपको लोन कहाँ से मिलेगा, कैसे प्रोवाइड होगा, वो सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा दोस्तों। तो वीडियो बहुत ही शानदार और जबरदस्त होने वाला है दोस्तों आज का। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि ऐसे ही पावरफुल वीडियो मैं आपके लिए रोज बनाकर लाता रहता हूं दोस्तों। और इको से रिलेटेड अगर आपके और भी कुछ डाउट है तो आप कमेंट कर कर भी मुझे पूछ सकते हो दोस्तों। तो फटाफट से शुरुआत करते हैं आज के पावरफुल वीडियो का दोस्तों। तो ये चाबी ऐसी कुछ आपको इसमें मिलेगी इको की तरफ से, और इको बहुत ही शानदार गाड़ी है दोस्तों, फैमिली के लिए और बिजनेस के लिए, दोनों के लिए one of the best car मैं मानता हूं इसको बजट में। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ आगे का ऐसा लुक रहने वाला है दोस्तों गाड़ी का। यहाँ पर आपको अपने लैंप मिल जाएंगे और फ्रंट में मारुति का लोगो मिल जाएगा जो हर गाड़ी में आपको मिलता है, और नीचे में आपको नंबर प्लेट लगाने का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। और ये देख सकते हो दोस्तों, और ऊपर में आप देखोगे तो आपको अपने दो रेन वाइजर मिल जाएंगे। और ओवरऑल गाड़ी का लुक काफ़ी बढ़िया आ रहा है। टोटल यहाँ पे अपने पास चार गाड़ियाँ खड़ी है दोस्तों, और चारों गाड़ियाँ अपने 2024 मॉडल है दोस्तों, नई वाला मॉडल है, नया वाला। तो सारी चीज़ें बताऊंगा एक एक करके, आज आपके सारे डाउट क्लियर कर दूंगा। इस वीडियो के बाद में आपको और कोई वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी दोस्तों। प्राइस से लेके इसके क्या की फीचर है, कितना माइलेज है, क्या है, सारी चीज़ें आपको बताऊंगा। पेट्रोल का कितना माइलेज है, सीएनजी का कितना माइलेज है, सारी चीज़ें एक एक चीज़ के ऊपर अपन चर्चा करेंगे दोस्तों। तो अभी मैं आ गया हूं दोस्तों गाड़ी के अंदर, और गाड़ी का अंदर का कुछ ऐसा व्यू रहने वाला है दोस्तों, आप देख सकते हो। और बहुत ही शानदार और प्यारी लग रही है दोस्तों Eeco car, आप देख सकते हो। मुझे तो बहुत पसंद है और तीन साल होने वाले हैं लगभग मुझे इको गाड़ी चलाते हुए दोस्तों। और ये देख सकते हो नए वाली इको का कुछ स्टीयरिंग ऐसा रहने वाला है दोस्तों, और बहुत ही प्यारा और प्रीमियम लुक है दोस्तों इस गाड़ी का। तो अब मैं फटाफट से आपको इसका प्राइस बता देता हूं दोस्तों, हमेशा की तरह अपन प्राइस से ही शुरुआत करते हैं। तो जो इसका प्राइस रहने वाला है दोस्तों, फाइव सीटर वाला का जो प्राइस रहेगा वो रहेगा पाँच लाख साठ हजार की आपको एक्स शोरूम पड़ेगी फाइव सीटर वाली, ठीक है। और जो इसका जो ऑन रोड प्राइस रहेगा फाइव सीटर का वो रहेगा छः लाख नब्बे हज़ार की आपको ऑन रोड पड़ जाएगी। मतलब सारे खर्चे आपका जो इंश्योरेंस हो गया, उसके बाद में आपका फास्टैग हो गया, फास्टैग वगैरह भी इसी में कट जाता है। आप बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि भाई फास्टैग कहाँ से लेना है, कैसे लेना है नया गाड़ी का। तो फास्टैग जो आप इसमें जो लगाओगे गाड़ी में वो ऑलरेडी आपका जो छः लाख साठ हज़ार है उसमें इंक्लूड है, तो वो लोग इसमें आपको लगवा के देंगे। अगर आपको नहीं लगवा के दे रहे हैं तो आप उनको बोलना है भाई ये सारी चीज़ें तो आपने इसमें इंक्लूड की हुई है तो फिर आप फास्टैग लगवा के देना है। तो वो जो शोरूम वाले जो आपकी एजेंसी रहेगी जहाँ से आप गाड़ी ले रहे हो तो वो लोग आपको लगवा के देंगे फास्टैग। मैंने जब गाड़ी ली थी तो उन्होंने मुझे लगवा के दी थी और बाद में आपको उसमें रिचार्ज करना पड़ेगा फास्टैग में अपने, ठीक है। तो ये हो गया फास्टैग का डाउट क्लियर आपका। उसके बाद में अब मैं सेवन सीटर की भी प्राइस बता देता हूं दोस्तों। तो सेवन सीटर आपको पड़ जाएगी एक्स शोरूम पांच लाख छप्पन हजार की आपको एक्स शोरूम पड़ेगी और ऑन रोड जो आपको पड़ने वाली है दोस्तों वो लगभग पड़ जाएगी छह लाख छह लाख अस्सी हजार की आपको ऑन रोड पड़ जाएगी फाइव सीटर, ठीक है। और सीएनजी फिटेड लोगे आप दोस्तों फाइव सीटर प्लस सीएनजी तो वो लगभग आपको थोड़ी महंगी पड़ेगी, सात लाख दस हजार के आसपास आपको पड़ जाएगी दोस्तों CNG fitted, company fitted CNG वाली जो इको है वो लगभग आपको सात लाख दस हजार के आसपास में पड़ जाएगी दोस्तों। और अब इंजन कैपेसिटी की बात कर लेते हैं दोस्तों, इको का कितना इंजन कैपेसिटी आता है तो ग्यारह सौ सत्तानवे सीसी का इसमें इंजन आपको देखने के लिए मिलेगा, जो पावर जनरेट करेगा सत्तर पॉइंट सत्तर पॉइंट की पावर जनरेट करेगा दोस्तों, ठीक है। और जो आरपीएम रहने वाला है वो रहेगा छह हजार का आरपीएम जनरेट करेगा, ठीक है। और जो पावर हो गया वो सत्तर का रहेगा और जो आरपीएम रहेगा वो रहेगा दोस्तों छह हजार का आरपीएम जनरेट करेगा ये इंजन, ठीक है। और ट्रांसमिशन की बात करूँ तो सारे ट्रांसमिशन अपने मैनुअल है दोस्तों, फाइव आगे की तरफ लगते हैं गियर और एक reverse gear, total six gear के साथ में आती है Eeco Car, ठीक है। तो ये हो गई अपने इसकी बात ट्रांसमिशन की। और अब फ्यूल की बात कर लेते हैं दोस्तों, तो फ्यूल इसमें आ, अपना पेट्रोल में आती है Eeco Car, पेट्रोल और सीएनजी में आती है, दोनों दो ऑप्शन में आती है। तो आप पेट्रोल वाले में सीएनजी भी फिटेड करवा सकते हो, आफ्टर मार्केट भी करवा सकते हो दोस्तों। पर अगर मेरी राय मानो तो कंपनी फिटेड अगर सीएनजी आप लोगे तो वो बेटर रहेगा दोस्तों, क्योंकि बाहर से लगवाने में वो ऐसी फिनिशिंग नहीं आती है जैसी कंपनी फिटेड होती है दोस्तों। और ये देख सकते हो दोस्तों आगे का कुछ ऐसा व्यू रहने वाला है नई वाली इको का दोस्तों। और ये सिल्वर कलर वाली भी खड़ी है अपने पास में, यहाँ पे आप देख सकते हो। तो अब मैंने इसके ट्रांसमिशन बता दिए दोस्तों। और ये सीटिंग कैपेसिटी आप देख सकते हो, सीटें कुछ ऐसी आती है लगी हुई, और पीछे में आप अभी तक कुछ लगवाया नहीं है, सीटें और भी लगवा सकते हैं हम लोग चाहे तो। पर एज पर आरटीओ तो जितना मतलब कैपेसिटी उसमें परमिट में लिखी हुई है उतनी ही हमको सीटें लगवानी है, पर गांव साइड में तो <laughs> वो और भी सीटें ऐड कर देते हैं दोस्तों, आप सभी को मालूम होगा। तो अच्छी गाड़ी है दोस्तों, फैमिली के लिए भी और अपने बिजनेस पर्पस के लिए भी, व्यवसाय के लिए भी अच्छी गाड़ी मानता हूं मैं इसको, क्योंकि अच्छी खासी कैपेसिटी आती है दोस्तों इसके अंदर में, और पूरा परिवार आपका आ जाएगा और पड़ोसी का परिवार भी आ जाएगा दोस्तों इसमें, इतनी इतना स्पेस आता है Eeco Car के अंदर में, ठीक है। तो अब मैं आपको इसका माइलेज भी बता देता हूं दोस्तों, कितना क्या माइलेज आपको पड़ने वाला है Eeco Car का, वो भी आपको सारी चीजें मैं बता देता हूं। तो जो इको गाड़ी का माइलेज आपको मिलेगा दोस्तों, ये गाड़ी आपको इको गाड़ी जो अभी नया अपडेटेड वर्जन है 2024 वाला, वो आपको लगभग 19 का माइलेज सिटी में दोस्तों 19 का माइलेज निकाल के दे देगा। और हाईवे के ऊपर आप जाओगे तो ये 20 तक का माइलेज भी आपको निकाल के दे देगा। 20 का माइलेज काफ़ी अच्छा माइलेज होता है दोस्तों। और सीएनजी की बात करते हैं, अब सीएनजी आपको कितना माइलेज निकाल के देगा दोस्तों, तो सीएनजी में तो आपको बहुत तगड़ा माइलेज मिलने वाला है इको में, छब्बीस पॉइंट 78 किलोमीटर का माइलेज आपको ये निकाल के देगी, मतलब लगभग साढ़े छब्बीस तक का माइलेज आपको निकाल के दे देगी सीएनजी में। और अब मैं इको के कलर बता देता हूं दोस्तों, आपको कलर के बारे में किसी ने नहीं बताया होगा। इको के अंदर टोटल पांच कलर आते हैं दोस्तों, पांच कलर के अंदर अवेलेबल है Eeco Car, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। मेटेलिक ग्रे कलर की एक आती है, उसके बाद में मेटेलिक सिल्वर, सिल्वर कलर की एक आती है, और तीसरा है पर्पल मिडनाइट ब्लैक दोस्तों, ठीक है। उसके बाद में आता है सॉलिड वाइट कलर, चौथा नंबर, ठीक है। उसके बाद में आता है ब्लू कलर, जो ये वाला मॉडल है अपने पास में ब्लू कलर वाला मॉडल है, और भाई ने इसको बहुत ज़बरदस्त मॉडिफाई कराया है। तो अंदर से भी दिखाऊंगा क्या-क्या मॉडिफिकेशन हुआ है और क्या-क्या चीज़ें आपको इसमें देखने के लिए मिलेगी। तो आप आ, बहुत सारे दोस्त पूछ रहे थे कि कंपनी फिटेड म्यूजिक सिस्टम नहीं आता इको के अंदर, तो कंपनी फिटेड म्यूजिक सिस्टम नहीं मिलेगा दोस्तों इको के अंदर में, क्योंकि ये एक बजट कार है और मतलब मिडिल क्लास के लिए वन ऑफ द बेस्ट है कार है दोस्तों। पर इसमें कंपनी फिटेड म्यूजिक सिस्टम आपको नहीं देखने के लिए मिलेगा, आप आफ्टर मार्केट इसमें लगवा सकते हो। तो ये देख सकते हो जो ये है, ये भी भाई ने लगवाया है, फॉग लैंप जो है ये आफ्टर मार्केट ही लगवाया हुआ है। ये ग्रिल वगैरह सारी मॉडिफिकेशन आफ्टर मार्केट हुई है दोस्तों। आफ्टर मार्केट आप बहुत कुछ करवा सकते हो गाड़ी के अंदर में, पर आपको आरटीओ के नियमों का भी ध्यान में रखना है दोस्तों। एज पर आरटीओ जो चीज़ है वही आपको करना चाहिए मॉडिफिकेशन दोस्तों, ये भी आपको ध्यान रखना है हमेशा, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अब ये सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी, इसके कलर, कलर ऑप्शन मैंने आपको बता दिए पांच दोस्तों, पांच कलर ऑप्शन के साथ में ये गाड़ी आती है। और फ्रंट में ये देख सकते हो दोस्तों आप इसका बोनट, कुछ बोनट ऐसा रहने वाला है। ये एकदम नई गाड़ी है दोस्तों, अभी मॉडिफिकेशन के लिए आई हुई है और बहुत ही प्यारी और प्रीमियम है। और ऊपर में देखिए भाई ने कैरियर भी लगवाया है और ऊपर में कैरियर आपको बाद में रेन वाइजर मिल जाएंगे इसके ऊपर में, और ग्रिल वगैरह ये सब कुछ मॉडिफिकेशन हुआ है दोस्तों गाड़ी के अंदर। तो मैंने आपको इसका प्राइस बता दिया, इसके अंदर कितने कलर मिलेंगे वो सारी चीज़ें बता दी। नंबर ऑफ सिलेंडर बता देता हूँ, तो फोर सिलेंडर के साथ में आती है दोस्तों Eeco Car. और जो फ्यूल टैंक कैपेसिटी है वो भी बता देता हूँ दोस्तों। जो फ्यूल टैंक की कैपेसिटी रहेगी दोस्तों, पेट्रोल वाला वेरिएंट है वो 40 लीटर का आता है दोस्तों। 40 लीटर का फ्यूल टैंक आपको इसमें देखने के लिए मिल जाता है पेट्रोल वाले वेरिएंट में। और जो सीएनजी वाला वेरिएंट आता है दोस्तों, तो सीएनजी की जो फ्यूल टैंक कैपेसिटी है वो तो बहुत ही ज़्यादा है दोस्तों, sixty, sixty five litre, sixty five litre का बड़ा फ्यूल टैंक आपको इसमें देखने के लिए मिल जाता है दोस्तों, आप देख सकते हो। तो 65 लीटर बहुत ही हैवी होता है दोस्तों, तो काफ़ी आप काफ़ी लॉन्ग जर्नी तय कर सकते हो सीएनजी से। और ये सब मॉडिफिकेशन हुआ है, आप देख पा रहे होंगे दोस्तों जो ये लगाए हुए हैं साइड में, तो ये जो है फुट स्टेप वगैरह वो सारे आफ्टर मार्केट लगवाए हुए हैं। काफ़ी अच्छा खासा इसके अंदर मॉडिफिकेशन करवाया है दोस्तों। और पीछे से कुछ ऐसा लुक रहने वाला है दोस्तों Eeco Car का, आप देख सकते हो पीछे से। और ये कलर काफ़ी अट्रैक्टिव और काफ़ी प्यारा लगा दोस्तों मुझे। आपको ये कलर कैसा लगा दोस्तों कमेंट करके बताना।
अब दोस्तों मैं आपका दूसरा डाउट क्लियर कर देता हूँ कि आपको ये ईएमआई में कितने की पड़ेगी। आप हमेशा पूछते हो मेरे को कि ईएमआई कितनी आएगी भाई, वो थोड़ा बताओ हमको। तो दोस्तों देखो, मैंने आपको इसका प्राइस सीधा सीधा मैंने आपको बता दिया कि अगर आप सीएनजी में लोगे तो सात लाख के आसपास की ये आपको पड़ेगी, और जो आप पेट्रोल में लोगे फाइव सीटर तो छः लाख नब्बे हज़ार की पड़ेगी, और सेवन सीटर लोगे तो छः लाख अस्सी हज़ार की पड़ेगी, सारे खर्चे मिला के। तो ये सारे खर्चे निकालने के बाद में आ, मतलब कि ये पहले ये देख लीजिए गाड़ी का लुक आप एक बार चेक कर लो दोस्तों। तो कुछ ऐसी चाबी मॉडिफाई करवाई है भाई ने, ठीक है। तो ये मॉडिफाई मॉडिफिकेशन हुआ है, यहीं से आप अपने सारा लॉक वगैरह कर सकते हो, डोर वगैरह लॉक कर सकते हो। और चाबी कुछ ऐसी रहने वाली है दोस्तों, बहुत ही शानदार और ज़बरदस्त है चाबी भी, और बहुत प्यारी और प्रीमियम लग रही है, आप देख सकते हो। तो अब मैं आपको इसके सारी चीज़ें बता देता हूँ दोस्तों। जैसे कि इसका प्राइस है दोस्तों, फाइव सीटर का प्राइस है छः लाख नब्बे हज़ार, ठीक है। फाइव सीटर में क्या है ना, आपको एसी मिलेगा दोस्तों, सेवन सीटर के अंदर में एसी नहीं आता है। तो मेरी मानो, अगर मेरे को अगर आप पर्सनली पूछोगे कि भाई कौन सी लेनी चाहिए, तो मैं आपको बताऊंगा दोस्तों कि फाइव सीटर ही आपको लेनी चाहिए। फाइव सीटर ही बेस्ट है, क्योंकि फाइव सीटर में आपको एसी मिलता है कंपनी फिटेड। सेवन सीटर के अंदर में कोई एसी नहीं देती है कंपनी। अब 2024 चल रहा है अभी, तो एसी देना चाहिए सेवन सीटर के अंदर भी। अगर मारुति वाले अगर मेरा वीडियो देख रहे हैं तो भाई इसमें एसी दे दो आप, चार पाँच दस हज़ार एक्स्ट्रा ले लो, पर इसमें एसी दे दो सेवन सीटर में भाई। इतना पॉपुलर व्हीकल है Eeco Car, तो आपको सेवन सीटर के अंदर में एसी देना चाहिए। और देखिए आफ्टर मार्केट भाई ने पीछे में कैमरा भी लगाया है, पार्किंग कैमरा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें बता दी मैंने आपको। तो अब जैसे कि छः लाख नब्बे हज़ार की आपको फाइव सीटर पड़ेगी, तो छः लाख नब्बे हज़ार का आपको दस परसेंट पे करना पड़ेगा मिनिमम, मतलब कम से कम आपको दस परसेंट इसका पे करना पड़ेगा। तो छः लाख नब्बे हज़ार का दस परसेंट कितना हो गया, लगभग आपको सिक्सटी फाइव थाउजेंड पे करना पड़ेगा दोस्तों। सिक्सटी फाइव थाउजेंड, पैंसठ हज़ार रुपये आपको पे करना पड़ेगा इसका जो डाउन पेमेंट है। पैंसठ हज़ार रुपये आप देकर आप आराम से इस गाड़ी को खरीद सकते हो, ले सकते हो दोस्तों। बाकी आपकी ईएमआई आती रहेगी मंथली मंथली। वो लोग लोन वगैरह सब कुछ प्रोवाइड कराते हैं एजेंसी वाले, पर जेन्युइन जगह से ही आपको गाड़ी लेनी है। जो जेन्युइन शोरूम है दोस्तों मारुति का, वहीं से आपको गाड़ी खरीदनी चाहिए। आ, दूसरे बहुत सारे फर्जीवाड़े भी होते हैं, तो उन सबसे आपको बच के रहना है दोस्तों, अलर्ट रहना है और मतलब जेन्युइन शोरूम से आपको गाड़ी लेनी है। और उसमें आपको पैंसठ हज़ार का आपको डाउन पेमेंट करना पड़ेगा, पैंसठ हज़ार की आपको डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी, बाकी की आपकी ईएमआई आएगी। अब ईएमआई कितनी आएगी वो बता देता हूँ। अगर आप मिनिमम अगर पैंसठ हज़ार ही जमा करोगे तो हर महीना आपको कम से कम तेरह हज़ार की ईएमआई भरनी पड़ेगी दोस्तों। तो मैं आपको एक सलाह देना चाहूँगा दोस्तों, छोटे भाई की तरह से, आ, तो मतलब कि आपको क्या करना है ना दोस्तों, अगर आप गाड़ी ले रहे हो तो मिनिमम आपके पास में एक लाख या दो लाख या तीन लाख है, तो जितना ज़्यादा आप अमाउंट जमा कराओगे उतना अच्छा रहेगा दोस्तों, उतनी कम ईएमआई आएगी, उतना आपको टेंशन कम रहेगा कि भाई मेरे को अपना घर का सारा खर्चा वगैरह सारी व्यवस्था देख के मेरे को हर महीना तेरह हज़ार जमा कराना है। तो एक आदमी के ऊपर एक टेंशन हो जाता है कि भाई तेरह हज़ार हर महीने तो मतलब ऐसा नहीं है कि भाई कमाई होगी होगी, कभी जैसे कमाई कम हुई है और कभी ज़्यादा भी होती है, दोनों चीज़ें दोस्तों। तो कमाई अगर कम भी हुई है तो आपको टेंशन नहीं रहेगा। अभी आपके पास में अगर तीन लाख है तो तीन लाख जमा कर दो दोस्तों। ज़्यादा अगर आप जमा करोगे पैसा तो आपके लिए ही फ़ायदा, आपको बाद में कम चुकाना पड़ेगा। तो मतलब कि आप ज़्यादा जमा करोगे तो आपको ये फ़ायदा होगा। और दूसरा क्या है ना, आप कम जमा करने से वो लोग आपसे एक डेढ़ लाख रुपया एक्स्ट्रा ले लेंगे दोस्तों, ब्याज का जोड़ के। दस परसेंट या ग्यारह परसेंट का ब्याज लगाएंगे वो, बैंक वाले बहुत चालाक होते हैं दोस्तों, ठीक है। तो क्या करना है ना आपको, आप जितना ज़्यादा पैसा पे कर दोगे डाउन पेमेंट उतना आपके लिए अच्छा है दोस्तों। तो मैंने मैं, मैंने जो गाड़ी ली थी तो मैंने तीन लाख पूरा पे कर दिया था। तो अब ई एम आई कितनी आती है, आठ हज़ार की ई एम आई आती है, तो उतना टेंशन नहीं है। तो वो चीज़ है दोस्तों। तो इस चीज़ को हमेशा ध्यान रखो, आप कुछ भी गाड़ी खरीद रहे हो, कुछ भी कर रहे हो तो उसका आधा पेमेंट तो कर ही दो। अगर हो सके मेरी मानो तो फुल पेमेंट ही कर दो। अगर मेरे पास में उस समय होते साढ़े छः लाख तो पूरा ही पेमेंट कर देता, तो आधे थे तो आधा पेमेंट कर दिया तीन लाख, तो उतना टेंशन नहीं है। तो ये चीज़ हमेशा ध्यान रखो दोस्तों, कुछ इको हो चाहे कोई सी भी गाड़ी खरीद रहे हो या घर का कुछ सामान भी खरीद रहे हो ना, तो दोस्तों हो सके तो ई एम आई से बचो, क्योंकि ई एम आई में आपको लगता है कि भाई हर महीने मेरे को तो दस ग्यारह हज़ार ही तो जमा कराने हैं, पर वो हर महीने आपसे इंटरेस्ट भी जोड़ते हैं, इंटरेस्ट भी कैलकुलेट करके फिर वो सारी गणित लगा के आपसे पैसा वसूल करते हैं। तो ये चीज़ हमेशा ध्यान रखो, आप ज़्यादा पे करोगे तो आपको ही फ़ायदा होगा, ठीक है। तो आपकी ई एम आई कितने की आएगी, अगर आप तीन लाख पे कर दिए तो कितना ई एम आई आएगी, मात्र आठ हज़ार की ई एम आई आएगी चार साल के लिए या तीन साल के लिए, आप जितना की लेना चाहते हो। जैसे कि आप बोल दोगे कि भाई मैं तो हर महीने पंद्रह हज़ार जमा कराऊंगा, तो मात्र आपका तीन, तीन साल में ये लोन निपट जाएगा। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों, बेसिक सी चीज़ें हैं, आपको इनको थोड़ा ध्यान में रखना है, ठीक है। ये चीज़ मैंने आपको बता दी। और उसके बाद में अब आप पूछते हो दोस्तों, फास्टैग का भी मैंने आपको बता दिया, सारी चीज़ें बता दी। फास्टैग आपको ये जहाँ से आप गाड़ी लोगे वो एजेंसी आपको प्रोवाइड कराएगी फास्टैग, वो सारी चीज़ें। और मैंने आपको सीटिंग कैपेसिटी वगैरह सब कुछ बता दिया। और इन्फोटेक सिस्टम वगैरह नहीं आता है दोस्तों, आपको आफ्टर मार्केट ही ये सारी चीज़ें लगवानी होगी, ठीक है। और अब एयरबैग की बात कर लेते हैं, सेफ्टी की। तो सेफ्टी पहले दोस्तों इसमें एक ही एयरबैग आता था, पर अभी जो 2024 वाला मॉडल है उसमें अभी आपको दो एयरबैग देखने के लिए मिल जाएंगे। ये देख सकते हो फ्रंट में, एक को ड्राइवर साइड में और एक ड्राइवर साइड में। तो मैंने आपको फास्टैग का बता दिया, सेफ्टी बता दिया, और कैपेसिटी तो बहुत अच्छी खासी कैपेसिटी इसमें मिल जाती है आपको। और दोनों में से आ, मतलब सीएनजी और पेट्रोल में से कौन सी बेस्ट है दोस्तों आप मेरे को पूछोगे तो five seater CNG plus petrol वाली बेस्ट है दोस्तों, सबसे बेस्ट है, क्योंकि उसके अंदर देखो आपको सारी चीज़ें मिल जाएगी। फाइव सीटर में आपको अपना एसी मिल जाएगा, उसके बाद में आपको सीएनजी मिल जाएगा माइलेज के लिए, कमाई के लिए, ठीक है। उसके बाद में आपको अगर सीएनजी खत्म हो गया तो पेट्रोल ऑप्शन भी मिल जाएगा। तो five seater CNG plus AC वाली गाड़ी सबसे बेस्ट है दोस्तों मेरे अकॉर्डिंग। पर्सनली मैं आपको अगर मेरी तरफ से बताऊं तो फाइव सीटर ही बेस्ट है, बाकी आपकी चॉइस है दोस्तों। तो मैंने आपको प्राइस इसका बता दिया, एक बार और प्राइस आपको बता देता हूं ताकि आपको पूरा समझ में आ जाएगा दोस्तों। फाइव सीटर जो है वो आपको ऑन रोड सारे खर्चे निकाल के छः लाख नब्बे हज़ार की पड़ जाएगी ऑन रोड। और सेवन सीटर वाली जो गाड़ी है वो छः लाख अस्सी हज़ार की पड़ेगी, दोनों में दस हज़ार का ही डिफरेंस है। और जो सीएनजी वाला मॉडल है दोस्तों वो आपको लगभग सात लाख दस हज़ार का पड़ जाएगा, CNG fitted, company fitted original CNG. अलग अलग स्टेट में थोड़ा बहुत कम भी हो सकता है दोस्तों, कभी भी आप कंपैरिजन करना दो तीन शोरूम में, क्योंकि अभी जैसे कि कर्नाटका स्टेट है तो इसमें थोड़ा प्राइस अलग है, मुंबई में अलग है, राजस्थान में अलग है, गुजरात में अलग है, क्योंकि उनका अल, अलग अलग स्टेट का अलग अलग रोड टैक्स होता है दोस्तों। कभी भी आप ध्यान में रखिए, कहीं कोई स्टेट ज़्यादा रोड टैक्स चार्ज करता है, कोई स्टेट रोड टैक्स कम चार्ज करता है। तो इसमें भी मतलब वो सब आपको जब आप गाड़ी खरीदते हो तो उसका इफेक्ट आपके ऊपर पड़ता है दोस्तों। ये सब मतलब टैक्स वैक्स सब जुड़ के इतना ज़्यादा प्राइस होता है इसका। बाकी नॉर्मल गाड़ी उतनी महंगी नहीं है, ये टैक्स वगैरह हो गया, इंश्योरेंस हो गया। और आपको इसमें ध्यान रखना है दोस्तों, आपको इसमें इंश्योरेंस भी मिलेगा कंपनी की तरफ से, तो इंश्योरेंस आपको लेना है कम, क्योंकि इंश्योरेंस सबसे इंपॉर्टेंट है दोस्तों सेफ्टी के लिए और परिवार के लिए इंश्योरेंस भी लेना है आपको। और ये सारी चीज़ें इंक्लूडेड होती है। ऑन रोड का मतलब है कि आप गाड़ी आपको सारे चीज़ें, आपका फाइनेंस हो गया, आपका फास्टैग हो गया, आपका इंश्योरेंस हो गया, सारी चीज़ें इंक्लूड करके मैं ये प्राइस बता रहा हूँ दोस्तों, छः लाख अस्सी हज़ार, ठीक है ना। तो सारी चीज़ें इंक्लूड होने के बाद में ये आपको इतने की पड़ जाएगी दोस्तों। और सारे चीज़ें मैंने आपको बता दी और सारे कलर ऑप्शन वगैरह सब कुछ बता दिए दोस्तों। तो ऐसे ही पावरफुल वीडियो देखने के लिए भाई के चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें दोस्तों। नेक्स्ट वीडियो में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए टेक केयर, बाय, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।